हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको Dpharm फ़र्स्ट ईयर का सब्जेक्ट सोशल फार्मेसी, जिसका चैप्टर नंबर फ़र्स्ट का पार्ट नंबर फिफ्थ पढ़ाएँगे। दोस्तों, अगर आपने प्रीवियस वाले पार्ट नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ जो सोशल फार्मेसी की प्लेलिस्ट बनाई गई है वहाँ से आप प्रीवियस वाले पार्ट्स को पढ़ सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करो। अगर दोस्तों आपको मेरे चैनल के पीडीएफ चाहिए है, यानी आपका जो Dpharm फ़र्स्ट ईयर का जितना भी सब्जेक्ट है उसका पीडीएफ चाहिए है, तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको वन नाइन्टी नाइन रुपये का पे करना होगा। उसके बाद आपको सभी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएँगी और व्हाट्सअप ग्रुप में भी ऐड कर दिया जाएगा। व्हाट्सअप ग्रुप में आपको सभी प्रकार के हिंदी इंग्लिश मिक्स के नोट्स प्रोवाइड किए जाएँगे और जितने भी मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन होंगे उसमें आपको प्रोवाइड किए जाएँगे। तो दोस्तों अपने दोस्तों को भी वीडियो को शेयर कर दीजिए और उसके बाद अपने कॉलेज ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दीजिए। हम आपके लिए हिंदी इंग्लिश मिक्स का बहुत अच्छा कंटेंट लेकर आए हैं, जिससे आपकी स्टडी में बहुत ज़्यादा हेल्प हो पाएगी। तो दोस्तों आपका टॉपिक है, यानी फिफ्थ पार्ट में हम कवर करेंगे national health policy Indian perspective के अनुसार, यानी जो यानी हमारा भारत है उसके अनुसार जो इंडियन हेल्थ पॉलिसी है वह क्या है उसके अनुसार आपको बताएँगे हम। और उसके बाद दोस्तों जो आपका development of millennium development goal जो आपका टॉपिक है सिलेबस के अंदर उसको भी कवर करेंगे। उसके बाद इस चैप्टर का एक पार्ट और बनाएँगे और आपका चैप्टर फर्स्ट सोशल फार्मेसी का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं national health policy. National health policy क्या होती है इसके बारे में हम आप आपको बताएँगे और कौन-कौन सी नेशनल हेल्थ पॉलिसी यानी इंडिया में बनाई गई उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों नेशनल हेल्थ पॉलिसी में राष्ट्र के द्वारा एक गोल तैयार किया जाता है, जो यानी देश होता है उसके द्वारा एक गोल तैयार किया जाता है जिससे स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। यानी जो नेशनल हेल्थ पॉलिसी होती है ये इसलिए बनाई जाती है कि इसमें कुछ टारगेट को यानी रखा जाता है, उन टारगेट को पूरा करना होता है जिससे हेल्थ जो होती है, लोगों की हेल्थ होती है उसमें वृद्धि होती है और जिसकी सहायता से देश की इकोनॉमी भी बढ़ती है। यानी जब देश में ज़्यादा लोग हेल्दी होंगे तो हमारे देश की जो इकोनॉमी होगी वह भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। फिर उसके बाद इसमें नीचे की तरफ पॉइंट दिया गया है, समय समय पर नेशनल हेल्थ पॉलिसी को परिवर्तित कर एक नए तरीके के साथ लाया गया। यानी जो आपका टाइम टू टाइम पर नेशनल हेल्थ पॉलिसी को यानी रिवाइज्ड किया जाता है, यानी परिवर्तित किया जाता है। जो आपकी नेशनल हेल्थ पॉलिसी आज चल रही है और वह 20 साल बाद उसको परिवर्तित कर उसमें कुछ नए नियम लाए जाएँगे। तो दोस्तों उसी प्रकार से जो आपकी प्रीवियस में जो हेल्थ पॉलिसी बनाई गई हैं उनमें कुछ ना कुछ परिवर्तन करके उनको नए तरीके से लाया गया। और उसके बाद भारत सरकार द्वारा जो फर्स्ट नेशनल हेल्थ पॉलिसी थी वह नाइनटीन में लाई गई थी और उसके बाद दूसरी हेल्थ पॉलिसी को 2002 में लाया गया। जो आपकी सेकंड वाली हेल्थ पॉलिसी थी 2002 में लाया गया और उसके बाद थर्ड National Health Policy को 2017 में लाया गया, जो प्रेजेंट टाइम में अभी तक वर्क कर रही है। तो दोस्तों, आपको 2017 वाली जो National Health Policy है, उसके कुछ पॉइंट्स को पढ़ना है, उसके क्या गोल थे, उसके बारे में आपको पढ़ना है और उसके बाद आपका ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो बात करते हैं, यानी जो आपकी 2017 वाली जो National Health Policy है, उसके क्या कुछ लक्ष्य थे, उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जो आपकी 2017 वाली जो National Health Policy है, उसका फर्स्ट गोल था कि non communicable disease and infectious disease को समाप्त करने का गोल तैयार किया गया। यानी दोस्तों, जो नॉन कम्युनिकेबल होता है, इसका मीन्स यानी जैसे जो हमारे एक दूसरे को टच करने से नहीं फैलती हैं, जैसे हार्ट डिसीज़ हो गया और उसके बाद दोस्तों और अदर डिसीज़ होती हैं जो हमारे एक दूसरे से छूने से नहीं फैलती हैं। और उसके बाद और आपकी सेकंड वाला क्या लिखा हुआ है पॉइंट नीचे की तरफ, संक्रामक रोगों से बचने का गोल तैयार किया गया। यानी संक्रामक यानी कम्युनिकेबल डिसीज़, यानी जो डिसीज़ एक दूसरे को टच करने से फैल जाती हैं उनको भी कंट्रोल करने का वर्क करेगी ये कम्युन जो आपकी पॉलिसी है। और उसके बाद जो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ है उनको भी ठीक करने का ये वर्क करेगी। इसका ये फर्स्ट गोल हो गया। और उसके बाद इसका सेकेंड गोल क्या है? सेकेंड गोल है health care system and hospital की संख्या में तेज़ी से वृद्धि करने का गोल निश्चित किया गया। यानी जो हेल्थ केयर सिस्टम है, यानी इंडिया के अंदर जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसको ठीक करना, उसको मजबूत बनाना और जो इंडिया के अंदर हॉस्पिटल की संख्या है उसको बढ़ाने का वर्क ये आपकी पॉलिसी करेगी। और उसके बाद इसका थर्ड गोल क्या है? थर्ड गोल है गरीबी को देखकर सरकार द्वारा फ्री हॉस्पिटल सेवा प्रोवाइड की जाएगी। यानी जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा पहले से ही फ्री सेवा प्रोवाइड की जा रही है, लेकिन कुछ मॉडल को लेकर आएगी ये पॉलिसी जिससे आप प्राइवेट यानी जो आपके प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पर भी आप फ्री सेवा में मेडिसिन ले सकते हैं, अपना इलाज करा सकते हैं। जैसे कुछ सेवाएँ हैं, जनधन सेवा, आयुष्मान कार्ड सेवा, और इन सेवाओं के द्वारा फ्री इलाज कराया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फोर्थ वाला इसका गोल क्या था? प्राइवेट हॉस्पिटल की तुलना में गवर्नमेंट हॉस्पिटल बहुत कम है, यानी प्राइवेट हॉस्पिटल ज़्यादा हैं और गवर्नमेंट हॉस्पिटल कम है। तो सरकार द्वारा एक मॉडल तैयार किया गया जिसका नाम है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मीन्स क्या है? यानी जिसमें लोग प्राइवेट हॉस्पिटल में भी फ्री इलाज करवा पाएंगे। दोस्तों वही बात कही गई है जो आयुष्मान कार्ड जैसे जिनके बने हुए हैं वह प्राइवेट हॉस्पिटल में भी अपना फ्री इलाज करा रहे हैं। तो दोस्तों इतने इसके गोल थे। फिर उसके बाद इसका एम क्या है? Aim of national health policy.
तो इसके बारे में बात करते हैं। देखिए 2017 की National Health Policy का एम है कि अपनी नीतियों को सूचनादायक बनाना, यानी जो उसकी नीतियाँ हैं उनको लोगों तक पहुंचाना, इन्फॉर्म करना, लोगों को बताना और सभी का ट्रीटमेंट सही से हो और हेल्थ सिस्टम को मजबूती प्रोवाइड करना, यानी जो इंडिया के अंदर हेल्थ सिस्टम है उसको मजबूती प्रोवाइड करना और सभी का इलाज अच्छे से हो पाए, सही से हो पाए, तो यह इसका एम है जो आपकी 2017 वाली पॉलिसी है, इसके बारे में बताया। और उसके बाद इसके कुछ की पॉलिसी प्रिंसिपल हैं, यानी इसकी क्या क्या की पॉलिसी हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो इसमें पहले लिखा हुआ है प्रोफेशनलिज्म, इंटीग्रिटी एंड इथिक्स। इसके कहने का मतलब क्या है, अभी तक सरकार डॉक्टर की सैलरी देती है, लेकिन इस सिद्धांत में बड़ी-बड़ी कंपनी से डोनेशन लिया जाएगा, फिर हॉस्पिटल में लगाना, यानी जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज चल रही हैं इंडिया के अंदर, वहाँ से उसको डोनेशन को इकट्ठा कर लेना और उसके बाद जो हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं उनको फिर सैलरी प्रोवाइड करना। और पॉइंट नंबर सेकंड में क्या है, इक्विटी, यानी जो वीआईपी कल्चर है उसको समाप्त करना, यानी जो पुअर पीपल अगर हॉस्पिटल में जाते हैं और उसके बाद कोई अगर नेता पहुंच जाता है तो नेता को दवाई पहले मिल जाती है, यानी उसको पहले देखा जाता है। तो ये वाला कल्चर जो चल रहा है इंडिया के अंदर, इसको समाप्त करना। और उसके बाद अफोर्डेबिलिटी, यानी महंगे से महंगे इलाज सभी को प्राप्त हों, यानी ऐसा इंडिया के अंदर सिस्टम करना है कि महंगे से महंगे इलाज सभी को प्राप्त हो सके, पुअर से पुअर पीपल को सभी प्रकार का इलाज प्राप्त हो सके। और उसके बाद अकाउंटेबिलिटी, यानी जवाब देना होगा पेशेंट की मृत्यु पर, यानी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं वहाँ पर अगर किसी पेशेंट की डेथ हो जाती है तो वहाँ के जो डॉक्टर हैं उनसे कोई भी पहले सवाल नहीं पूछा जाता था, क्योंकि वो गवर्नमेंट होते थे। लेकिन अब ये जो मॉडल लाया गया इसके अनुसार अगर गवर्नमेंट में किसी की अगर डेथ हो जाती है तो उस डॉक्टर को जवाब देना होगा किस कारण उस पेशेंट की डेथ हुई है और उसको बताना होगा। तो दोस्तों ये आपकी National Health Policy थी। और उसके बाद जो आपकी 2017 वाली National Health Policy थी, इसके क्या एम थे और इसने क्या टारगेट फिक्स किया था उसके बारे में हमने आपको बताया। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों introduction to millennium development goal. दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, आपके लिए हिंदी इंग्लिश मिक्स का पूरा कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। तो दोस्तों आप लोग मेरे लिए एक काम करिए, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कर दीजिए और उसके बाद आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया करो। तो बात करते हैं Introduction to millennium development goal के बारे में। तो आपका millennium Development गोल क्या है, इसके बारे में हम आपको बताएँगे। देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ ने सितंबर 2000 में एक मीटिंग रखी, यानी जो यूनाइटेड स्टेट है उसने 2000 में यानी सितंबर मंथ में एक मीटिंग रखी और एक समिति की स्थापना की जिसको millennium Development गोल कहा जाता है। यानी जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसके द्वारा 2000 में सितंबर के मंथ में एक मीटिंग रखी गई, उसमें एक आपकी समिति की स्थापना की गई जिसको कहा गया millennium Development गोल। अब आपका millennium Development गोल है क्या, उसके बारे में बताएँगे आपको। देखिए, millennium Development गोल का मीन्स है कि समिति ने यानी 1000 ईयर यानी 1000 साल तक गोल को रखा, यानी उसको 1000 साल में कुछ गोल को पूरा करना है और उनको पूरा करना है और उसके लिए वर्क करना है जो भी उसने टारगेट को रखा है, जिसको millennium Development गोल कहा जाता है। यानी 1000 साल का गोल तैयार करना ही millennium Development गोल कहा गया। दोस्तों, इसमें कुछ इसने लक्ष्य रखे हैं तो उस उनको हमने लिखा हुआ है, कुछ इसके टारगेट हैं उसको हमने लिखा हुआ है, तो इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों, इसमें कुछ लक्ष्य को रखा गया जिसको पूरा करना है। पहला पॉइंट है पॉवर्टी एंड हंगर को समाप्त करना, यानी जो देश में पॉवर्टी है, गरीबी है और जो भुखमरी है उसको समाप्त करना। जिन देशों में भी पॉवर्टी है या भुखमरी है उसको समाप्त करना, उस देश का सहयोग करके उस देश से गरीबी को समाप्त करना। और उसके बाद जितना भी आपका विश्व में देश हैं तो दोस्तों उसमें सभी पीपल को एजुकेट करना, यानी सभी देश में सभी पर्सन को एजुकेशन प्राप्त होनी चाहिए। और जो लिंग भेद का यानी चल रहा है ना कि जो मेल है या फीमेल है, तो इसमें जो भेद समाप्त करना। और उसके बाद इन्वायरमेंट को बचाना, यानी जिन देशों में इन्वायरमेंट अच्छा नहीं है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है, यानी हमारे इन्वायरमेंट को भी बचाना, क्योंकि इन्वायरमेंट हमें जीने का तरीका सिखाता है। अगर इन्वायरमेंट नहीं होगा तो हम अपनी अच्छी लाइफ नहीं जी पाएँगे। और पॉइंट नंबर फाइव है इसमें चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को कम करना, यानी जिन देशों में छोटे-छोटे बच्चों की मृत्यु ज़्यादा होती है तो चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को कम करना। और उसके बाद डेवलपमेंट के लिए every country ten other country की हेल्प करे, यानी अगर कोई कंट्री डेवलप नहीं है और कोई अदर कंट्री जो है डेवलप्ड है, तो दोस्तों यानी जो डेवलप्ड कंट्री हैं वह टेन डेवलप्ड कंट्री मिलकर एक देश की यानी हेल्प करेंगी। और उसके बाद एचआईवी और एड्स, मलेरिया जो आपकी डिसीज़ है यानी इनको समाप्त करने का टारगेट बनाया गया। और उसके बाद मोर्टेलिटी, जो आपका मोर्टेलिटी रेट है यानी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट, यहाँ पर मैटरनल होगा, मैटरनल मीन्स होता है कि जो माताएँ होती हैं उनकी मृत्यु रेट को कम करना, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट।
तो दोस्तों, माताओं की मृत्यु की दर को कम करना, ये इसके कुछ टारगेट थे जिनको हमने बताया। तो दोस्तों, आपके हमने दो टॉपिक इसमें कवर किए हैं। लास्ट में आपके यानी फर्स्ट चैप्टर के दो टॉपिक और बचे हुए हैं, उनको कंप्लीट करने के बाद आपका चैप्टर फर्स्ट पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दिया करो। धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।